नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है आपके अपने परिवार SSC Adda 247 पर, साथ ही साथ आपके सबसे favourite show the 11 minute show में दी अल्टीमेट इंग्लिश vocabulary में। प्यारे दोस्तों, आज का दिन बेहद खास है, बेहद स्पेशल है, क्योंकि आज आप सभी के आई थिंक जो है प्रेरणा के स्रोत, आप सभी के आराध्य, आप सभी के प्रिय प्रभु, प्रिय भगवान प्रभु श्री कृष्ण जी का जो है जन्म दिवस है। आज आप सभी को मेरी तरफ से, हमारे पूरे अड्डा परिवार की तरफ से आ, कृष्ण जन्माष्टमी की हार्दिक हार्दिक शुभकामनाएं। प्यारे भाई, आज के दिन से हम अपने इस दी 11 मिनट शो को बढ़िया से शुरू करते हैं और अब मैं आप सभी से वादा करता हूं कि अब हमारा ये दी 11 मिनट शो किसी भी कारणवश डिस्टर्ब नहीं होगा। ठीक है, बीच में बुक की लॉन्चिंग थी, बुक के चक्कर में मैं बहुत ज्यादा बिजी हो गया था, पजल्ड हो गया था, लेकिन फाइनली सब कुछ अच्छा हुआ, आप सभी ने भरपूर प्यार दिया और अब से यानी कि आज से मैं आप सभी से वादा करता हूं कि आज इस शुभ दिन से मैं प्रण लेता हूं कि अब आप सभी के लिए द 11 मिनट शो को नहीं रुकने दूंगा। तो चलिए भैया, आज के द 11 मिनट शो की बेटा शुरुआत करते हैं। आज का सबसे फर्स्ट वर्ड जो आप सीखने जा रहे हैं that will be our disdain. क्या शब्द रहने वाला है हमारा आज का सबसे प्यारा सा पहला जो वर्ड है हमारा, वो आपका होगा बेटा जी मेरे डिसडेन। क्या होगा मेरे भैया? आपका वर्ड होने वाला है डिसडेन। ठीक है जी, क्या होगा आपका डिसडेन, यानी कि भैया घृणा करना, नफरत करना, और नफरत करने का जो अपोजिट हो जाएगा वो आपका क्या हो जाएगा? प्रशंसा करना, दैट इज बेटा जी मेरे एडमिरेशन। क्या हो जाएगा दोस्तों आपका? एडमिरेशन। एडमिरेशन यानी कि प्रशंसा। एडमिरेशन सीधा सीधा आपका क्या हो जाएगा? प्रशंसा हो जाएगा, क्योंकि एडमिरेशन में छिपा हुआ है एडमायर, और एडमायर से बनता है आपका एडमिरेशन। ठीक है, एंटीपैथी बेटा उदासीनता होती है, डेरिशन उपहास होता है, और स्कोन यानी भैया घिन आना। चलिए नेक्स्ट वर्ड पर आते हैं, कैनोनिकल। कैनोनिकल यानी कि समय वैधानिक। ठीक है ना, जो व्यक्ति बड़े पुराने समय से चली आ रही बातों को फॉलो करता हो, यानी कि बड़ा ऑर्थोडॉक्स टाइप का व्यक्ति हो, उसको आप बोलते हैं कैनोनिकल। ठीक है जी, जो बच्चा क्या है, जो व्यक्ति क्या है भाई, ऑर्थोडॉक्स है, तो कैनोनिकल का अपोजिट आपका क्या हो गया? अनऑर्थोडॉक्स। क्या हो जाएगा दोस्त आपका? अनऑर्थोडॉक्स। सैंक्शनड यानी बेटा अप्रूवल, किसी चीज का जो अप्रूवल मिलता है that is so called sanctioned. इसी प्रकार से ऑफिशियल हो गया, अप्रूवल हो गया, ये सिंपल शब्द है। नेक्स्ट वर्ड आपके सामने आ गया यूलोजिस्टिक। क्या वर्ड है दोस्तों आपका? यूलोजिस्टिक। और यूलोजिस्टिक के बारे में आप सभी को मैंने याद कराया हुआ है बेटा, यूलोजी। अरे प्यारे भैया, यूलोजी आपका क्या होता है? प्रशंसा स्रोत होता है भाई, क्या आ, प्रशंसा भाषण होता है भाई। यूलोजी क्या होता है बेटा? प्रशंसा भाषण। अब आपने यहां पर क्या बोला? यूलोजिस्टिक यानी बेटा प्रशंसनात्मक, जिस चीज में हमने किसी की प्रशंसा की हो दैट इज यूलोजिस्टिक। तो प्रशंसनात्मक का अपोजिट आपका क्या हो जाएगा भैया? तो सीधा सीधा आपका हो जाएगा क्रिटिकल, यानी कि आप जो थोड़ा सा आलोचनात्मक मूड से जा रहे हैं। अनोइंग किसी को तंग करना, रिजिडिटी बेटा मजबूती एक तरीके से, और रेशनलिटी यानी कि तार्किकता। चलिए next word is our hoarse. Hoarse यानी बेटा कर्कश, जो मतलब थोड़ा सा आ, कर्कश यानी कैकोफोनी टाइप में, तो इसका अपोजिट आपका क्या हो जाएगा तो सीधा सीधा स्मूथ हो जाएगा, ठीक है। इसका एंटी बेटा अल्प होता है, किसी चीज की कमी, और डिस्पर्स यानी बेटा चीजों को बिखेरना, स्कैटर करना, और एक्सेप्ट करना यानी कि दोस्तों स्वीकार कर लेना, एक्सेप्ट करना यानी बेटा जी मेरे स्वीकार कर लेना। इसी प्रकार से सुएविटी, क्या वर्ड है आपके सामने भैया? सुएविटी। सुएविटी का मतलब होता है जो हमारी शिष्टाचार होते हैं, जो हम अच्छे से किसी के साथ व्यवहार करते हैं, दैट इज सुएविटी। तो अपोजिट आपका क्या होने वाला? मिसबिहेवियर। और सीधा सीधा अपोजिट आपका क्या हो गया दोस्तों? मिसबिहेवियर हो गया, ठीक है। पोलाइटनेस ननम है आपका, प्लीजेंट सिंपल है, और स्टुपिडिटी यानी बेटा मूर्खता। और स्टुपिडिटी क्या हो जाता है दोस्त? मूर्खता हो जाती है। नेक्स्ट वर्ड है आपके सामने इलस्ट्रियस, यानी कि जो उदाहरणात्मक हो, यानी कि जो सबके सामने बिल्कुल एपेरेंट हो, क्लियर हो, दैट इज सो कॉल्ड आपका इलस्ट्रियस, ठीक है। वही आपका क्या होगा दोस्त? इलस्ट्रियस होगा। तो एक तरफ तो आप चीजों का उदाहरण दे रहे हैं, एग्जाम्पल दे रहे हैं, तो इसका अपोजिट क्या होगा कि जिसे कोई जानता नहीं है, पहचानता नहीं है, यानी कि ऑब्स्क्यूर। ऑब्स्क्यूर का सीधा सा मतलब क्या होता है दोस्त? अस्पष्ट। अरे क्या होता है बेटा? अस्पष्ट, जिसको आप क्या बोलते हैं बेटा जी? आप बोलते हैं दोस्त मेरे क्या? वैग। अरे क्या बोलते हो बेटा? वैग। इसका अपोजिट आप सभी को मैंने रटवा दिया है ल्यूसिड। ल्यूसिड यानी कि भैया क्लियर। स्टॉर्मी बेटा तूफानी होता है, सोफिस्टिकेटेड शिक्षित होता है, और डाउटफुल यानी भैया जिसको संदेह हो किसी चीज पर। Next word is our palatial. The word is मेरे दोस्त पैलेटियल। पैलेटियल का मतलब होता है भव्य। क्या होता है भाई? भव्य, यानी कि आलीशान। क्या हो गया दोस्तों मेरे? आलीशान हो गया। और आलीशान का जो अपोजिट होगा वो क्या हो गया दोस्तों? आपका पुअर हो जाएगा भाई। इनफर्टाइल यानी बेटा बैरन हो गया, बैरन यानी बंजर, जिसको आप स्टेराइल बोलते हैं, आप अनकल्टिवेबल, अनटिलेबल, अम्पोटेंट, ये सारे के सारे वर्ड्स जहां पर आप लेकर के आ जाते हो। लीन बेटा पतला होता है भैया, और पार्शियल यानी आंशिक आंशिक रूप से हो जाता है। नेक्स्ट वर्ड आपके सामने लाडले जैनी। जैनी का मतलब क्या होता है दोस्त? मूर्ख होता है भाई। अरे जैनी का मतलब क्या होता है लाडले? मूर्ख होता है। और जब कोई इंसान मूर्ख है तो इसका अपोजिट क्या होगा बेटा? इसका अपोजिट होगा लाडले सीरियस, ठीक है भाई। जैनी हो गया आपका बेटा, गूफ हो गया बेटा, इनशेन हो गया लाडले, या फिर आपका स्टूपिड हो गया। तो ये सारे वर्ड आपको मैंने कई कई बार याद करवा दिए। और नादिर यानी बेटा निम्नतम बिंदु, नादिर का मतलब होता है आपका जो सबसे निचली चोटी होती है, that is so called nadir. तो इसका अपोजिट आप सभी को मैंने रटवाया हुआ है एपेक्स। एपेक्स यानी बेटा सबसे ऊंची चोटी, जिसको आप जेनेथ बोलते हो। क्या बोलते हो बेटा आप इसको? जेनेथ बोलते हो। आप इसी को लाडले क्या बोलते हो? कुलमिनेशन बोलते हो दोस्तों, पैरामाउंट बोलते हो, सरमाउंट बोलते हो, अपोजी बोलते हो, क्लाइमेक्स भी आप इसी को बोलते हो। और सेपरेट की बेटा स्पेलिंग याद रखना यानी अलग करना, और कांस्टेंट यानी लाडले लगातार। नेक्स्ट इनर्शिया यानी कि निष्क्रियता यानी जड़ता, और जड़ता है तो इसका अपोजिट आपका क्या हो गया भाई? एनर्जी। कि एक तरफ आप बिल्कुल ढीले हैं, आप पैसिव हैं, आप डोरमेंट हैं, आप लेजी हैं, लिथार्जिक हैं, स्लोथफुल है, इंडोलेंट है, स्लैक है, लैक्सेडाइसिकल है, लैक्स है, ठीक है, वो सभी वर्ड्स आपके लिए आते हैं। तो इसका अपोजिट आपका क्या हो गया? एनर्जी यानी कि वहीमेंट, दमदार तरीके से। पीस यानी कि शांति, रेपेल यानी कि घृणित, और फीबल, फीबल का मतलब क्या होता है? कमजोर, जिसको आप क्या बोलते हैं? फ्राइल बोलते हैं। अरे जिसको आप बेटा मेरे क्या बोलते हो? फ्राइल आप जो बोल देते हो। इसी प्रकार से न्यूसेंस, न्यूसेंस का सीधा सीधा मीनिंग याद रखना भैया मेरे, न्यूसेंस का मतलब होता है बेटा बाधा। अरे क्या होता है बेटा? बाधा। तो बाधा का अपोजिट क्या है लाडली? प्लेजर यानी कि सुख यानी कि आनंद, और बोल्ड यानी बेटा दुस्साहसी, कन्फ्रंट सामना करना, और डिस्पर्स यानी बेटा बिखेर देना। अरे डिस्पर्स का सीधा सीधा मीनिंग क्या होता है लाडले? बिखेर देना। इसी प्रकार से हेजेमनी, हेजेमनी का मतलब होता है बेटा नेतृत्व करना, यानी लीडरशिप को बोलते हैं आप हेजेमनी। तो इसका अपोजिट हो गया बेटा आपका सबऑर्डिनेशन, यानी कि आपने किसी की अधीनता को स्वीकार कर लिया। नोटोरियस भैया कुख्यात होता है, अनपॉपुलर आप सभी जानते हैं, जो व्यक्ति पॉपुलर ना हो। इसका अपोजिट आपका होता है बेटा रिनाउंड, फेमस या फिर प्रोमिनियंट, ये सभी वर्ड्स आपके आ जाते हैं। और रिनाउंड बेटा इसका अपोजिट जो मैं बता रहा था वो हो गया, ठीक है जी। चलिए आपको बेटा वन वर्ड्स पर लेकर के चल रहा हूं और एक सीधा रूट वर्ड आज आपको पढ़ाऊंगा, फाइल, फिलोफीलिया। और इन तीनों का मतलब क्या होता है बेटा? लवर होता है, या फिर प्यारे बेटा लव होता है, या फिर मेरे भैया अट्रैक्शन होता है, ठीक है। ध्यान रखना, अगर किसी भी शब्द में आपको क्या मिला, फाइल, फिलो या फिर फीलिया, तो ये किसको दिखाएंगे बेटा? लव को, रेस्पेक्ट को, या फिर मेरे भैया अट्रैक्शन को दिखाएंगे। जैसे आपके सामने पहला एक आसान शब्द लिया बिब्लियोफाइल, बेटा बिब्लियो किसको दिखाएगा? किताबों को। फाइल किसको दिखाएगा? लवर को। तो एक ऐसा व्यक्ति जो किताबों से प्यार करता हो। फिलेंथ्रोपिस्ट यानी बेटा जनहितोषी, जन कल्याणकारी, जो सभी का उद्धार करना चाहता हो, उसे आप बोलेंगे बेटा फिलेंथ्रोपिस्ट। इसी प्रकार से एंग्लो, बेटा एंग्लो किसको दिखाता है? अंग्रेजों को दिखाता है। और फाइल यानी बेटा लवर, एक ऐसा व्यक्ति जो कि अंग्रेजी से या फिर बेटा अंग्रेजों से जुड़ी हुई चीजों से प्यार करता हो, उसे बोलेंगे बेटा क्या आप? एंग्लोफाइल। ऑटो यानी बेटा तन्हा रहने वाला, तो एक ऐसा व्यक्ति जो अकेला रहना पसंद करता हो। डेंड्रो बेटा पेड़ों से प्यार करने वाला, जान, आ, जंगलों से प्यार करने वाला। अर्घ बेटा अपने काम से प्यार करने वाला बेटा, ठीक है। हीलियो बेटा सूरज को दिखाता है, तो सूरज से प्यार करने वाला। हीलियोलॉजी स्टडी ऑफ सन हो जाएगा भैया। इसी प्रकार से आपके सामने वर्ड है बेटा हिप्पो, यानी कि घोड़ों से प्यार करने वाला एक व्यक्ति, जिसे घोड़ों से बड़ा लगाव हो, घोड़ों का बड़ा पालन करता हो, और जो घोड़ों का प्रोफेशनल हॉर्स राइडर होता है बेटा उसे बोलते हैं जॉकी। और एक हॉर्स पावर में 746 वाट होते हैं। और इसी प्रकार से आपकी जो घोड़े का फेमिनाइन शब्द है उसे बोलते हैं मेयर। और बेटा जो घोड़े का बच्चा होता है कॉल्ट होता है, जो घोड़े की साउंड होती है उसे निग बोलते हैं, और जो घोड़े के रहने की स्थान होता है उसको स्टेबल बोलते हैं। और जो अस्तबल है यानी स्टेबल है, उसकी जो देखभाल करने वाला व्यक्ति है, यानी जो घोड़ों की देखभाल कर रहा है, उसे आप ओस्टलो बोलते हैं बेटा। क्या लाडले? ओस्टलो। घोड़ों से प्यार करने वाला आपके सामने हिप्पोफाइल, घोड़ों का भाई हिप्पोफोबिया, और घोड़ों का अध्ययन हिप्पोलॉजी। और डार्क हॉर्स अनएक्सपेक्टेड विनर यानी कि छिपा रुस्तम, चार्ले हॉर्स यानी बेटा क्रैम्प एंटन, और भाई बीट अ डेड हॉर्स यानी कि किसी ऐसी जगह एनर्जी वेस्ट करना जहां से तुम्हें परिणाम नहीं मिलने वाले हैं।
इसी प्रकार से लोगो, बेटा लोग जितने ज्यादा होंगे उतने ज्यादा क्या आएंगे, शब्द आएंगे निकल करके, यानी अलग अलग लोग अलग अलग बातें कहेंगे। तो लोगोफाइल यानी बेटा जो शब्दों से प्यार करे। निग्रो बेटा जो सांवले लोगों से यानी कि जनजाति से प्यार करे, किससे, जो कि सांवले लोगों होते हैं। नियो बेटा नई चीजों की बात करता है, जैसे आपने मेरे से वर्ड पढ़ा होगा नियो फाइल तो प्यार करने वाला, नियो फाइट यानी बेटा जो नया नया किसी क्षेत्र में आया हो, या फिर नियो कमर, नियो कमर यानी जो बेटा अभी अभी किसी क्षेत्र में, जिसे आप फ्रेशर बोलते हैं, ग्रीन हॉर्न बोलते हैं, वेट बिहाइंड द ईयर्स बोल देते हैं। इसी प्रकार से भाई पीडो, बेटा पीडो किसके लिए आता है, बच्चों के लिए आता है। तो जो बच्चों से प्यार करता हो या फिर जो बच्चों को सेक्सुअली अब्यूज करता हो उसे आप बोलेंगे बेटा पीडोफाइल। इसी प्रकार से थियोफाइल यानी भगवान से प्यार करने वाला व्यक्ति। निक्रो बेटा डेड बॉडी से प्यार करने वाला व्यक्ति। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है आपके सीजीएल के लिए, क्योंकि निक्रोफाइल जो व्यक्ति होता है वो हर दस हजार लोगों में से एक होता है जिसके साथ मेंटली कुछ ना कुछ बेटा गड़बड़ होती है, और ये व्यक्ति एक बीमारी से पीड़ित होता है, और बीमारी इसको ये कि इसे जहां डेड बॉडी दिखेंगी इसे उसमें मजा आएगा, पता नहीं क्यों ये डेड बॉडी की तरफ खिंचा चला जाएगा और ना जाने क्या कर देगा। तो ऐसा व्यक्ति जो डेड बॉडी की तरफ अट्रैक्ट होता है उसे बोलते हैं बेटा निक्रोफाइल। चलो idioms पर आ रहा हूं बेटा। आज का सबसे पहला इडियम आपके सामने कॉल इन वंस चिप्स, बहुत प्यारा इडियम है। कॉल इन वंस चिप्स का मतलब हो गया भैया कि जब आप अपने पद का, अपनी पोजीशन का, अपनी पावर का इस्तेमाल करके और ज्यादा पैसा कमा लें या फायदा उठा लें तो उसे बोलते हैं call in one's chips. Call in question यानी बेटा किसी बात का विरोध करना सीधा सीधा, और भाई कॉल इट अ डे बेटा चीजों को टाल देना कल पर। कॉल द शॉट्स यानी प्रभावी होना, ठीक है, निर्देश देना लोगों को। इसी प्रकार से भैया कैरी द बेल यानी किसी काम में इंचार्ज होना लाडले, इसी को आप रूल द रोस्ट भी बोल सकते हैं। कैरी द कैन यानी बेटा अपनी जिम्मेदारी या गलती स्वीकार करना। कैरी द डे यानी बेटा सफल होना, विजयी होना। कैट अमंग द पिगन्स यानी बेटा परेशानी या फिर भय का कारण। और कैच 22 यानी बेटा रंगे हाथों पकड़ना, समझ रहे हो क्या लाडले, रंगे हाथों पकड़ना उसे बोलते हैं red handed, catch red handed. लेकिन जब आपके सामने है कैच 22 तो इसका मतलब होता है भैया कि किन्हीं भी ऐसी दो परेशानी में फंस जाना कि जिससे निकल पाना बिल्कुल बड़ा मुश्किल है, उसे बोलते हैं कैच 22। चैप्टर एंड वर्स यानी बेटा किसी चीज की संपूर्ण जानकारी। चिक इन द आर्मर्स यानी बेटा कोई भी एक छोटा लेकिन विनाशकारी दोष या कमजोरी, उसे आप बोलते हैं चिक्स इन द आर्मर। चलो स्पेलिंग्स असासिनेशन की याद है आपको, लाइजन की याद है, कॉमेफ्लैग यानी बेटा छल या फिर धोखा, तो कॉमेफ्लैग ध्यान रखना, ठीक है। मिस्ट्रियस रहस्यमय होता है भैया, और मिसलिनियस क्या लाडले, मिसलिनियस। चलो ये सारी की सारी चीजें बेटा आपके सामने मैंने रख दी हैं। एक बार आज फिर से आप सभी को मैं जानकारी देना चाहूंगा, अगर कोई बच्चा अपडेटेड नहीं है तो बेटा अगर SSC MTS और हवलदार में आपको अब की बार सिलेक्शन चाहिए तो आपके लिए MTS को ध्यान में रख करके मैंने एक ऐसी बुक तैयार करी है दोस्त जिसके अंदर आपको कंप्लीट इंग्लिश मिलती है। कंप्लीट इंग्लिश कैसे बेटा कि मोस्ट इंपोर्टेंट आपको लाडले तीन सौ आपके क्या मिल जाते हैं, antonym synonym with Hindi meaning, और अलग अलग बेटा एंटोनिम, अलग अलग सिनोनिम। इसी के साथ 300 बेटा वो वर्ड्स मैंने डाले जो कि मोस्ट इंपोर्टेंट है। आपके 300 idioms मैंने कवर कर दिए, 300 के आसपास स्पेलिंग्स मैंने यहां कवर किए हैं। आपका सबसे बड़ा दर्द क्लोज टेस्ट वो मैंने आपके लिए बेटा कवर किया है। आपकी कॉमन एरर्स के लगभग लगभग 250 क्वेश्चंस इसमें कवर कर दिए, और भाई सेंटेंस इंप्रूवमेंट आपके लिए मैंने कवर किए हैं। और इन सबसे बढ़कर आपके लिए 15 मैंने ऐसे पेपर बनाए हैं बेटा जो कि 90 क्वेश्चंस वाले हैं। हर क्वेश्चन का डिटेल्ड आपको सॉल्यूशन मिल रहा है। यानी कि ये बुक बेटा इंग्लिश के साथ साथ आपकी कंप्लीट MTS की एक बुक मैंने तैयार की है, और इसकी प्राइस दोस्त मात्र और मात्र 149 रुपीस है आज आज के लिए। ठीक है जी, आज आज का मतलब है कल सुबह 10 से 11 बजे तक के लिए। अगर आप कूपन कोड इस्तेमाल किए वाई सात सौ पचानवे एस तो ठीक है भैया। एक बात याद रखना, आप इस बुक से मेहनत कीजिए, आपके आगे पीछे मैं खड़ा हूं, आपको जम करके मेहनत मैं कराऊंगा, लेकिन कुछ भी हो, कैसी भी परिस्थिति हो, जो ये सितंबर का महीना आपके पास है, स्पेशली MTS वाले बच्चों से मैं बात कर रहा हूं, तो भाई इस सितंबर के महीने में इतनी मेहनत करो कि आपको अपनी मेहनत पर गर्व हो। और वो मेहनत कैसे करनी है कि आपको डेली एक मॉक टेस्ट यहां से लगाना है, और एक मॉक टेस्ट के साथ डेली करीबन 15 से 20 एंटोनिम सिनोनिम याद करना है, 15 से 20 आपको idioms याद करना है, 15 से 20 मेरे भाई आपको डेली वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन याद करना है, डेली 10 से 15 स्पेलिंग्स याद करनी है, कम से कम 2 क्लोज टेस्ट डेली लगाने हैं आपको, और भाई कॉमन एरर्स पर काम करना है। यानी कि एक सेक्शन पे काम ना करके पूरी इंग्लिश पे आपको काम करना है। लगभग 1.5 से 2 घंटे का टाइम आपको इस बुक के साथ डेली गुजारना है। अगर आप गुजार दिए तो मैं वादा करता हूं बेटा ये बुक आपको सिलेक्शन दिला के रहेगी। आप खुद देख सकते हो 208 पेज की किताब है जिसके अंदर 15 मॉक टेस्ट आपके लिए हैं बेटा, और पूरी इंग्लिश लाडले आपके लिए है। तो ऐसा कोई बच्चा ना रहे जिसके पास ये बुक ना हो। अगर अभी भी ऑर्डर नहीं की है तो बेटा कल सुबह 10 बजे से पहले पहले इसको ऑर्डर कर देना। और कूपन कोड आप सभी को मेरा याद है Y seven ninety five S, जैसे ही अप्लाई करोगे भैया तुरंत इसकी प्राइस कम हो जाएगी। कल 11 बजे के बाद बेटा 199 इसकी प्राइस होनी है। मैनेजमेंट का फोन मुझे आ चुका है, लेकिन कल सुबह 11 बजे तक बेटा आपके पास में टाइम है दोस्त। ठीक है भैया, तो उम्मीद करता हूं आप सभी को मेरा आज का सेशन पसंद आया है। बेटा अब ये क्लास रेगुलर रहेगी, ठीक है। अब मैं अपने दी 11 मिनट शो को बिल्कुल ब्रेक नहीं होने दूंगा, साथ ही साथ छोटे छोटे शो आपके लिए भी मैं और चलाऊंगा, ताकि सितंबर के अंदर मैं आपके लिए थर्टी थर्टी क्वेश्चंस के एक शो लेकर के आऊं, जिससे आपकी तैयारी और अच्छी हो सके। आपको इस बुक के लिए करना क्या है बेटा, एसएससी पर जाना है, MTS में जाना है। MTS में जाने के बाद बस स्क्रॉल करते जाओ। जैसे आप स्क्रॉल करोगे बेटा फोन में, तुरंत आपको दोस्त ये दिख गई, सबसे आगे आगे ये बुक दिखी। ठीक है जी, एक सौ तिरपन रुपए की बुक है, लेकिन बेटा बाय नाउ पर जब क्लिक करते हो तो कूपन कोड का ऑप्शन आएगा वाई सात सौ पिचानवे, आप यहां मेंशन कर देना।
वाई सात सौ पचानवे एस लगाते ही बेटा तुरंत आप देख सकते हो प्राइस कितना हो गया बेटा, मात्र 149। तो दोस्त बिल्कुल भी किसी चीज की अब देरी मत करना। अगर आप आज ऑर्डर कर देते हो या कल सुबह 11 बजे से पहले पहले ऑर्डर कर देते हो तो बेटा कल के कल यहां से डिस्पैच करा दूंगा मैं यहां से बुक को, और भाई मेरे 3 से 4 दिनों के अंदर अंदर आपके हाथ में बुक होगी। 1 सितंबर से पहले पहले बुक आपके घर पहुंचवा दूंगा, ये मेरा आपसे वादा है। लेकिन फैसला आप ही को लेना है कि अब की बार एक्सपेरिमेंट करना है या पक्का सफल होना है। अगर तुम्हारा टारगेट है कि हिट एंड ट्रायल कर लेते हैं कि देख लेते हैं सर क्या होता है, तो बेटा वो आपकी इच्छा है। लेकिन याद रखना भैया, बार बार किस्मत मौके नहीं देगी। दस हजार वैकेंसी है, समय अभी आपके पास एक महीने का है। अगर इस एक महीने में आपने जम जम करके मेहनत कर ली तो भाई आपका सिलेक्शन लिख करके ले जाना मेरे से। लेकिन बेटा अगर अभी भी लापरवाही की तो फिर कुछ नहीं हो सकता। ठीक है भाई, आप सभी की फेवरेट बुक है, केवल MTS को डेडिकेटेड पहली बुक बेटा आपके लिए मैं लेकर के आया हूं, जिसमें मॉक टेस्ट भी है और पूरी इंग्लिश भी है, और इंग्लिश का वो पोर्शन है सारा का सारा जिससे कि बेटा आपके एग्जाम में क्वेश्चंस पूछे गए हैं। ऐसा नहीं है इंग्लिश की कोई नॉलेज मैंने यहां दिखाई, नहीं बेटा, बिल्कुल लिमिटेड मटेरियल आपको दिया है मैंने, ताकि आप उसे पूरा पढ़ सके और जल्दी से जल्दी पढ़ के बार बार आप उसका रिवीजन कर सके। पंद्रह दिन में आराम से बुक पूरी कर सकते हो। हालांकि मैंने इसमें खुद टैग भी दिया है कि सिर्फ तीस दिनों में सब कुछ खत्म हो जाएगा, लेकिन आपको बेटा इसे पंद्रह दिन में खत्म करना है। ठीक है लाडले, उम्मीद करता हूं आप सभी को सारी बातें समझ में आ गई। आप अभी के अभी इसे ऑर्डर कर दोगे। कल बेटा इसका प्राइस ग्यारह बजे एक सौ निन्यानवे रुपए होगा, फिर मैं कुछ नहीं कर पाऊंगा। तो बेटा प्लीज मेरी बात मान लेना, ऐसा कोई बच्चा ना रहे जिसके पास ये बुक ना हो। अगर सिलेक्शन चाहिए तो मेहनत करनी है, रगड़ के मेहनत करनी है, जम के मेहनत करनी है। और बेटा मेहनत कहां करनी है ये सबसे मेन है। आपके पास प्रॉपर कंटेंट होना चाहिए एक जगह। कब तक पीडीएफ पीडीएफ भटकोगे भैया? पीडीएफ से पढ़ाई होती है क्या? पीडीएफ से रिवीजन हो सकता है, पीडीएफ से प्रॉपर बेटा पढ़ाई नहीं होती कभी भी। इसीलिए मैं कह रहा हूं एक बार अपने ऊपर ये इन्वेस्टमेंट कर दो और बेटा फिर देखो क्या मजा आता है। अब की बार रिजल्ट जिस दिन आएगा, अरे रिजल्ट छोड़ो, जिस दिन एग्जामिनेशन हॉल में बैठोगे ना, खुद बोलोगे बेटा लव you Shanu sir. ठीक है भाई, तो आप सभी के सामने है, वीडियो को लाइक करो। मिलता हूं आपसे कल सुबह ग्यारह बजे सीजीएल वाली क्लास में और शाम को पांच बजे अपने MTS वाली क्लास में। और डेली अब ये the eleven minute show रहेगा, किसी तरह की कोई भी लापरवाही अब आपको नहीं करनी है। Bye bye, take care, love you all, good night.